Hello my dear students मैं आपको Aesthetic Art में Words बनाना सिखा रहा हूं जो Lesson 4 है और ऐसे ही Sequenceаз हम एक एक Lesson Aesthetic Art में आपको सिखाएंगे तो उसी में आपको पूरा करना है जो आपके Assignments आट फऐल में करेंगे जो aesthetic art में करना है तो वो उसमें करते हैं तो मैं आपको एक नया demonstration आती है रहा हूँ थैंक्यू तो यह आपकी art aesthetic art में यह page number 4 है bird study तो इसको हम करेंगे इसको मैं बता दो इसको हम pencil color से भी कर सकते हैं और black pencil से भी कर सकते हैं कि बहुत light light करेंगे पहले और जो पैंसिल की इसमें जो outline दी हुई है इसको आप पकड़ के रखेंगे अगर यह change हो गई तो आपकी word की जो anatomy है वो change हो जाएगी इसको pencil color से भी कर सकते हैं और black pencil से भी कर सकते हैं कर सकते हैं कर दो आपकी कर सकते हैं कर दो झाप कर सकते हैं तूम इस हो जाएगी जापकी भी कर सकते हैं झालो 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 कि इस तरह के से यह इसमें आप पहले लाइट फिर सेकंड कोड़ और फिर थर्ड कोड़ में थर्ड में थोड़ा सा इसको डार करते हूं चलते हैं इस तरीके से यह इसमें चेंज भी कर सकते हैं फोड़ा सा यहां पर खाली खाली लग रहा है तो यहां पर थोड़ी सी लीफ बना दो कि रापिश्च में तो बेल गाल करेंगे और इसको इसा कर सा क्षाइब कर दो यहां इस है कैश्च कलर में भी प्रट्रिस करेंगे इधर वाले को और नेक्ट लास में मैं इसको पैंसिल कलर से बनाना सिखा हूंगा थैंक यू वेर मुच